क्या आप भी नवे महीने में आ गई हैं? आपका भी प्रेग्नेंसी का नवा महीना है? तो प्रेग्नेंसी के नवे महीने में क्या-क्या होता है? प्रेग्नेंसी के नवे महीने में बेबी का कितना ग्रोथ हो जाता है? प्रेग्नेंसी के नवे महीने में आपके बॉडी में क्य आने वाली हूं तो वीडियो को जरूर देखें वीडियो को इस्किप करके ना देखें प्लीज रिक्रेस्ट है और वीडियो अगर प्लीच अच्छा लगें आपको तो चैनल को Like set सब्सक्राइब करना habrank RPA मेहने में सबसे पहला तो आपके बिष्ट का साइज बढ़ने लगेगा क्यों बढ़ने लगेगा क्योंकि आपका breast आपके सिसू के लिए milk production उपन करना सुरू कर दी है और जब milk आपके breast में बनेगा तो automatic वो बड़ा आपको दिखने लगेगा बड़ा होने लगेगा हलका हलका उसमें से रिशाओ भी होने लगता है इसके अलावा आपका जो आपको सोने उठने बैठने चलने फिरने में काफी तकलीफ आपको होने लगेगी काफी आपको pain महसूस होने लगेगा इसके बाद आपके जो private part है ओ धीरे धीरे खुलना सुरू हो जाएगा आपका बच्चा जो की head down position में आ गया है तो अपने सर से दबावा बनाएगा तो धीरे धीरे आपका वेजाईना खुलना सुरू हो जाएगा प्रक्रिया सारे symptoms नॉर्मल है अगर ऐसा हो रहा है तो आपको घबराने की ज़रूत नहीं आपको खुश होना चाहिए कि अब मेरी नॉर्मल डिलीवरी की प्रक्रिया सुरू हो गई है छीज हने ही होने चाहिए इसके बाद क्या होता है प्रेगन्सी के नौवे महिने में आपका पेट भी बड़ा हो गया है आपके सीसू का बिकास ही काफी हो जाता है जिससे की आपको ठकान शोली नीचिक लिए और गया है लिस्सेंद मुज़मा आपको एस वेइस क्प्रेग के सुरुवात में नौवे मन्थ में क्या होता है कि आपके यूरिन की फ्रिक्रेंसी बढ़ जाती है क्योंकि सिसु हेट डाउन पोजिशन में आ गया है इसके अलावा आपको भूख ज्यादा लगने लगेगी क्योंकि आपको सांस लेने में सबसे पहले तो अगर सिसु आपक लेवर पेन इस मन्थ आने लगेंगे आपको ये फॉल्स लेवर पेन कंट्रेक्शन ज्यादा सताएंगे क्योंकि ये फॉल्स लेवर पेन बार बार आपको आएंगे और जब आपना पोजिशन आप चेंज करेंगी तो ये आटोमेटिक ठीक भी हो जाते हैं क्यों सताते हैं ये आपको जो है इंट्रोडक्शन अपने लेवर पेन से करवाते हैं, कि रियल लेवर पेन आपको इससे कई गुना ज्यादा आने वाला है, जिसकी तैयारी आप अभी से करना सुरू कर दीजिए, ये फॉल्स लेवर पेन कंट्रेक्शन आएंगे, फीठीक हो जाएंगे, ये कंट्रेक्शन आएंगे, कैसे ये कंट्रेक्शन आपके पीट से लेके पेट तक आएंगे, ये दर्द आपको महसूस हो, होने लगता है, इसके बाद प्रेग्नेसी के नौवे महीने में, आपका सिसु जब अपना सर नीचे कर लेता है, तो बेबी के मुवमेंट में भी आजाती है जितना पहले बेबी मूवमेंट करता था उससे काफी कम अब मूवमेंट करेगा अब ये मा की जिम्मेदारी होती है कि आपका सिसु कितना घूम रहा है इसको कलेक्शन करना कलेक्ट करना ये आपकी जिम्मेदारी है आप देखिए कि दो घंटे में तीन से चार बा और आपका सिसू घूम मूब कर रहा है कि नहीं कर रहा है नहीं तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए तो यह सारे सिम्टम्स यह सारे लक्षार आपको नौवे महिने में देखने को मिलेगा अब जानते हैं कि सिसू में क्या-क्या विकास होता है और क्या-क्या होता है द कैसे मतलब यह हर महिला के साथ होता है हमारे साथ भी हुआ था सब के साथ होता है लेकिन आपको करना क्या है आपको इस्ट्रेस पाल के नहीं बैठना है सबसे बड़ी गलती महिला यहीं करती है कि इस्ट्रेस पाल के बैठ जाती है जब आप इस्ट्रेस पाल के अल्रेडी बै सीजर करना पड़ेगा तो इस्ट्रेस पाल के आपको बिल्कुल भी नहीं बैठना चाहिए आप केवल अपने सिसू के बारे में सोचेंगी न तो इस्ट्रेस अपने आप गायब हो जाएगा कि मेरा सिसू इस दुनिया में आने वाला है उसके लिए मैं क्या-क्या सौपिंग क करूं क्या-क्या तैयारिया करूं उसको मैं कैसे क्यार करूंगी तो इस्ट्रेस अपने आप आपका गायब हो जाएगा इसके बाद इस नाइन मंत में आपको पीट केवल बिल्कुल भी नहीं सोना चाहिए क्योंकि पीट केवल सोने से आपके सिसू के पास ना तो आक्सीज चाहिए बाई करवट या दाई करवट दोनों में से की दाई करवट आपको ज्यादा सोना चाहिए इसके बाद आपको अगर पीठेवल सोती है तो आपको पीठ में दर्द भी होने लगेगा पैरों में सूजन होने लगेगी इसके बाद इस मन्त आपको जुक के कोई भी का से का कफी बुरा असर पड़ता है आप को सकता है कि समय से पहले आप सी मिचोर सबिदाएगे तो आपको वजन का समान भी नहीं उठाना चाहिए इसके अलावा आपको नाइन में रिलेशन भी नहीं रखना चाहिए क्योंकि पेट पे जोर पड़ता है रिलेशन रखने से इसके बाद नाइन मन्त में आप डिलीवरी बैक तयार करके रख लिजिए क्योंकि कभी भी आपकी डिलीवरी हो सकती है यह कोई इसका फिक्स डेट नहीं है कि कब कब आपका किसी को भी बुला ले या फिर उसके पास आप किसी के पास चले जाए क्योंकि नाइन मन्त में आपके पास कोई ना कोई होना जरूरी है क्योंकि नाइन मन्त में कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता है तो नाइन मन्त जब आपका चड़ गया है तो इन सारे टिप्स को फालो क्या विकास होता है तो फ्रेंड्स इस मंत सिसु का पून रूप से विकास हो गया होता है आपके सिसु की लंबाई 19 इंच और वजन 2,5-3 kg तक हो जाता है आपका सिसु जो है इस जो 9 मंत में आप कदम रख चुकी होती है तो मांसिक और सारीरिक रूप से उसका विकास हो जात में आपको एक बहुत डॉक्टर के पास जाना चाहिए इस मंत आपका सुगर बीपी इसके बाद ब्लड प्रेसर यूरीन हीमोगलोबीन हर चीज की जाच होती है और इसमें अगर कोई भी एरर है कोई भी फैक्ट है यानि कि कोई भी कम है तो आपको नॉर्मल डिलिवरी होन गरनाल है यानि कि बच्चे की पोजीशन आपको इस मंत पूरी पता चल जाती है और इस मंत आपको क्लियर हो जाता है कि आपके डिलिवरी नॉर्मल होगी या सीजर लेकिन मैं आपके फ्रेंड होने के नाते आपको एक डवाइज जरूर दूंगी कि जैसा आपको डॉक्ट नहीं होती है मिलते हैं अगले वीडियो में आई हो अब तक आप अपना प्रेगेंसी एंज्वाइब कीजिए बाइबाइब टेक केर धन्यवाद